गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम सेवन चैप्टर जो है आपके कर रहे थे। सेवन चैप्टर है आपकी सेल्स प्रमोशन। सेल्स प्रमोशन के अंदर जो है आपके टू टाइप्स थे कि consumer promotional method and business और डीलर प्रमोशनल मेथड। तो कंज्यूमर प्रमोशनल मेथड तो कंप्लीट हो चुकी थी, अभी हमें करनी थी बिजनेस और डीलर प्रमोशनल मेथड। जो बिजनेस और डीलर प्रमोशनल मेथड है, जो बिजनेस और डीलर्स को ज़्यादा से ज़्यादा परचेज करने के लिए, उनको एनकरेज करने के लिए जो की जाती है वो है। तो उनमें सबसे फर्स्ट जो होगा वो है सेल्स कॉन्टेस्ट। सेल कॉन्टेस्ट एक तरीके का ज़्यादा से ज़्यादा सेलिंग करने के लिए जो है, आप जो हमारे नीचे मिडल मैन होते हैं, डीलर्स होते हैं, जो बिजनेसमैन होते हैं, जो हमारी सेलिंग करवाने में और हमारे प्रोडक्ट का डिस्ट्रीब्यूशन करवाने में हेल्प करते हैं, तो उनमें आप एक तरीके का कंपटीशन रख सकते हैं। जो सबसे ज़्यादा से ज़्यादा आपके जो डीलर्स हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, तो सबसे ज़्यादा से ज़्यादा आपके कौन जो है सेलिंग करता है, तो उसको किसी तरीके का कोई प्राइज़ वगैरह देना। तो यहाँ पे सेल कॉन्टेस्ट क्या होता है, इट एन जो आपको बता दिया कि एक तरीके का कंपटीशन, तो इसकी वजह से होगा क्या, तो it encourage mediators to sell more. वो एनकरेज होंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा उनमें एक उत्साह आएगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा सेलिंग करें। It is a competition of selling good, ये एक तरीके का कंपटीशन है। फिर इसमें आप दे क्या सकते हैं, अगर वो कंपटीशन जीतते हैं तो उनको क्या रिवार्ड दिया जाता है, कैश प्राइजेस हो सकते हैं, दूसरे और भी जो आप प्राइजेस दो जो भी आप देना चाहते हैं वो आप उनको एज अ प्राइज आप उनको जीतने के लिए दे सकते हैं। इसके बाद में सेकंड होता है उनको कुछ ना कुछ अलाउंसेस देना, उनको कुछ ना कुछ अलाउंसेस प्रोवाइड करवा सकते हैं। बहुत टाइप के यहाँ पे आपको फोर टाइप्स के अलाउंसेस आपको बता रखे हैं। तो मैन्युफैक्चरर प्रोवाइड वेरियस अलाउंसेस, बहुत सारे अलाउंसेस उनको वो प्रोवाइड करवाते हैं। सबसे फर्स्ट है बाइंग अलाउंसेस। तो बाइंग अलाउंसेस का मतलब होगा कि उनको कुछ ना कुछ अगर वो प्रोडक्ट आपसे परचेज करते हैं, एक डीलर क्या करेगा, एक रिटेलर, होलसेलर, बिजनेसमैन अगर होगा तो क्या करेगा, मैन्युफैक्चरर से खरीदता है पहले, खरीद के फिर वो मार्केट में बेचता है। तो उसको पहले अगर खरीदना है तो आप उसको बाइंग अलाउंसेस देंगे कि वो आपसे क्यों खरीदे, तो आप उसको क्या देंगे, डिस्काउंट देंगे। आप उसको कुछ ना कुछ डिस्काउंट दे सकते हैं, कुछ परसेंटेज आप डिस्काउंट देंगे। मार्केट में जितना डिस्काउंट मिल रहा है उससे कुछ परसेंट ज़्यादा अगर आप उनको डिस्काउंट देते हैं तो वो अट्रैक्ट होके आपका प्रोडक्ट खरीदेंगे और आपका प्रोडक्ट मार्केट में बेचेंगे। इस वजह से ये हुआ आपके first buying allowances. Buying allowances में होता है कि आपको कुछ ना कुछ परसेंटेज उनको जो है डिस्काउंट देना होता है प्रोडक्ट पे। Then है second mercantile allowances. Mercantile allowances में होगा कि इसमें अलाउंसेस आप देते हैं कि उनको कोई ना कोई ब्रांड देते हैं। एक तरीके की आपकी जो है प्रेस्टीज मार्केट में इतनी बन चुकी है तो अब वो अगर आपका प्रोडक्ट बेचते हैं तो वो उस प्रेस्टीज का ही यूज़ कर रहे हैं। आप उनको एज अ ब्रांड जो है अलाउंसेस में दे रहे हैं। आपने मार्केट में इतनी प्रेस्टीज बना ली है, इतनी इमेज बना ली है, जैसे बजाज कंपनी है, बॉम्बे डाइंग कंपनी है, ये रिलायंस कंपनी होती है, रेमंड कंपनी होती है, इनकी ऑलरेडी जो है बहुत इनकी प्रेस्टीज जो है मार्केट में बन चुकी है। तो डिस्ट्रीब्यूटर्स इनका सामान खरीदते हैं क्योंकि उनको पता है कि इनकी मार्केट में इमेज है, इनका प्रोडक्ट की डिमांड है, कस्टमर आके खरीदेगा। तो इस वजह से वो इनकी प्रेस्टीज की वजह से आके अट्रैक्ट होके और इनसे जो है प्रोडक्ट इनका खरीदता है और मार्केट में बेचता है। तो सेकंड हुआ मर्केंटाइल अलाउंसेस, मतलब आप उनको एक तरीके का ब्रांड का बेनिफिट देते हैं, जो बनी बनाई आपकी मार्केट में प्रेस्टीज है, गुडविल है, उसका आप उनको फ़ायदा देते हैं। थर्ड है एडवर्टाइजिंग अलाउंसेस। एडवर्टाइजिंग अलाउंसेस आप खुद उनके जो एडवर्टाइजमेंट वगैरह करनी है, प्रोडक्ट की जो भी एडवर्टाइजमेंट करनी है, आप उनका खर्चा खुद ही उठाते हैं। तो ये हो गई एडवर्टाइजिंग अलाउंसेस। फिर है डिस्प्ले अलाउंस। आप जो आपके डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं, होलसेलर्स हैं या रिटेलर्स हैं, उनको जो बाहर डिस्प्ले वगैरह करना होता है उसका आप उनको फ्री में मटीरियल, डेकोरेशन आइटम वगैरह जो हैं वो आप उनको प्रोवाइड करवाते हैं। तो ये चार हुए। बाइंग अलाउंसेस में हमको बाय करने के लिए परसेंटेज जो है डिस्काउंट देना होता है। मर्केंटाइल में आप उनको गुडविल वगैरह जो है आपकी उसका उनको फ़ायदा होगा। एडवर्टाइजमेंट में आप उनको फ्री ऑफ कॉस्ट एडवर्टाइजमेंट करवा के दे देते हैं। और फिर डिस्प्ले अलाउंसेस में आप क्या करेंगे कि उनको जो भी डिस्प्ले में जो भी डेकोरेशन करना है, जो भी आइटम्स वगैरह लगाने हैं, उस वो आप उनको प्रोवाइड करवा देते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। फिर इसके बाद में आगे है थर्ड जो है मेथड, वो है मीटिंग कॉन्फ्रेंसेस एंड सेमिनार्स। आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स, जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, जितने भी रिटेलर्स हैं, होलसेलर्स हैं, उनके लिए कॉन्फ्रेंस या एक तरीके का सेमिनार जो है वो आप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा, meeting of dealers are organised to give education, rewards, inspiration, उनको इंस्पायर करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए, उनको एजुकेशन देने के लिए कि कैसे ज़्यादा से ज़्यादा सेलिंग की जा सकती है, मैनेजमेंट कैसे करना चाहिए, कैसे जो है सब चीज़ें मैनेज करनी चाहिए, कैसे सब चीज़ों की एडवर्टाइजमेंट करें, कैसे किस चीज़ हो सके कि हमारी सेलिंग और प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है, ये सारा एजुकेशन दे सकें, उनको रिवार्ड्स दे सकें, उनको इंस्पिरेशन दे सकें, मोटिवेशन दे सकें, डायरेक्शन दे सकें, इसके लिए कॉन्फ्रेंस एंड सेमिनार्स जो हैं वो बुलाई जाती हैं।
फिर इसके बाद में आगे है कि इस सेमिनार में और क्या किया जा सकता है, तो जो problems of dealers are solve, अगर उनकी कोई प्रॉब्लम्स हैं, कोई भी उन्हें प्रॉब्लम्स हैं, जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं उन्हें सेलिंग करने में, बिजनेस करने में, तो उनको उन प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन बताया जाए। Policies of selling are described, और सेलिंग करने के लिए कौन सी पॉलिसीज़ उनको अपनानी चाहिए वो उनको वहाँ पे बताया जाता है। फोर्थ मेथड है ट्रेनिंग। आप उनको ट्रेनिंग दे सकते हैं। In training the dealers are given knowledge about art of sell. Selling जो है एक तरीके की आर्ट होती है, तो वो आर्ट उनको सिखाई जाती है। उस ट्रेनिंग के अंदर उनको नॉलेज दिया जाता है। फिर आगे उनको ट्रेड प्लानिंग कैसे करनी है, फिर आगे वर्क, वर्किंग सिस्टम वगैरह कैसा होना चाहिए, ये सारी चीज़ों का उनको नॉलेज दिया जाता है। सेलिंग के बारे में, वर्किंग सिस्टम के बारे में, पॉलिसीज़ और जो भी चीज़ें हैं, ट्रेड पॉलिसी वगैरह, उन सब के बारे में उनको नॉलेज दिया जाता है ताकि वो पूरे ट्रेंड हो सके सेलिंग करने के लिए। और अगर वो ट्रेंड होंगे तो हमारा बिजनेस ज़्यादा से ज़्यादा हो पाएगा, हमारा प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा हो पाएगा। दूसरा है dealers become specialised in work. अगर उनको ट्रेनिंग दी जाती है तो वो क्या बन जाते हैं, अपने काम में स्पेशलाइज्ड बन जाते हैं। Training is at the cost of manufacture, और ये जो ट्रेनिंग का कॉस्ट है ये हमें मतलब मैन्युफैक्चरर को उठाना होता है, जिसको फ़ायदा चाहिए तो वही उठाएगा। तो यहाँ पे मैन्युफैक्चरर उनकी ट्रेनिंग का जो है पूरा कॉस्ट उठाता है। फिर इसके बाद में आगे है fashion and red, road show. आप शोज़ जो हैं वो ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। फैशन की जो चीज़ें होती है फैशन से रिलेटेड, उसमें ये चीज़ ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। फैशन शो, रोड शो किए जा सकते हैं। Publicity of product is done, इससे जो फैशन शो और जो रोड शोज़ किए जाएँगे उससे एक पब्लिसिटी हो जाती है हमारे प्रोडक्ट की, लोग ज़्यादा से ज़्यादा देखते हैं, अट्रैक्ट होते हैं, तो पब्लिसिटी होती है। फिर products are presented in newly and attractive method. आपने अगर कभी फैशन शो या रोड शो देखा है तो आपको पता होगा कि उस जो शोज़ होते हैं उनमें प्रोडक्ट को बहुत ही अट्रैक्टिव तरीके से वहाँ पे प्रेजेंट किया जाता है, तो यूँ ही जो है कस्टमर उससे अट्रैक्ट हो जाते हैं। ये किस चीज़ में है ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकती है, तो क्लॉथ्स में, ऑर्नामेंट्स, व्हीकल्स, इन सब में। Road show are use by Indian Railway for Palace on Wheels. Road show जो है वो कौन ऑर्गेनाइज करता है, Indian Railway for Palace on Wheels. Then आगे है डीलर्स प्रीमियम। डीलर्स प्रीमियम, यहाँ पे आप उनको कुछ ना कुछ वैल्यूएबल जो आइटम्स होती हैं वो उनको एज अ गिफ्ट देते हैं। कोई ना कोई अगर, अगर उन्होंने ज़्यादा सेलिंग करी है, उनके बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए, अच्छी परफॉर्मेंस के लिए उनको कुछ वैल्यूएबल आइटम्स जो हैं उनको गिफ्ट किए जाते हैं। जैसे टीवी हो गया, सिल्वर का टी सेट हो गया, वॉचेस हो गई, ये सब चीज़ें उनको गिफ्ट की जाती हैं ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा और जो है उस चीज़ से इंस्पायर हो, मोटिवेट हो और ज़्यादा से ज़्यादा सेलिंग करते जाएँ। फिर इसके बाद में आगे है स्पेसिफिक सर्विसेज, और उनको कुछ स्पेसिफिक सर्विसेज दी जा सकती है, जैसे क्रेडिट फैसिलिटी, उन्होंने जो परचेसिंग की है उसको क्रेडिट पे दे देना कि थोड़े टाइम बाद वो पेमेंट कर सकते हैं। बाय बैक गारंटी कि अगर वो जो है उनका सामान बिकता नहीं है तो आप उनसे वापस वो सामान ले लेंगे। थर्ड है रिपेयर एंड मेंटेनेंस फैसिलिटीज़, जो भी अगर मशीनें वगैरह हैं तो आप उनको रिपेयर और उनका मेंटेनेंस वगैरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लें। आगे है मैनेजमेंट असिस्टेंस। मैनेजमेंट असिस्टेंस उनको दिया जा सकता है। Manufacturer provide information and advice to middleman about manager technique. मैंने मैन्युफैक्चरर जो है वो जो मिडलमैन्स होते हैं, जो हमारे रिटेलर्स हैं, जो होल सेलर्स वगैरह हैं, जो बेचेंगे हमारा सामान, जो हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं, उनको उनका उनका खुद का जो बिज़नेस है उसको कैसे उनको मैनेज करना है, मैनेजमेंट के उनको टेक्निक्स और जो पॉलिसीज़ होती हैं और जो डे टू डे लाइफ में प्रॉब्लम्स आती हैं उनका सल्यूशन कैसे निकालना है, ये सारी चीज़ें उनको वहाँ पे सिखा सकते हैं ताकि वो अपना बिज़नेस अच्छे से कर सके। उनका बिज़नेस अच्छा होगा तो आपका बिज़नेस भी अच्छा होगा, क्योंकि वही आपका सामान बेचते हैं। तो यहाँ पे मैनेजमेंट असिस्टेंस में आपको उनको ज़्यादा से ज़्यादा मैनेजमेंट कैसे करना है इस चीज़ का उनको नॉलेज दिया जाता है। तो इस तरीके से जो है प्रोड्यूसर्स जो प्रमोशन जो बिजनेसमैन एंड जो डीलर्स प्रमोशनल मेथड है उसके अंदर आपके एट टेक्निक्स हैं। टोटल एट जो है आपने देखा कि टोटल एट टेक्निक्स हैं। मैनेजमेंट असिस्टेंस में आपको उनको मैनेजमेंट सिखाना है, स्पेसिफिक सर्विसेज में अदर सर्विसेज देनी है, एंड डीलर्स प्रीमियम में उनको वैल्यूएबल जो है कॉस्टली गिफ्ट्स देने होते हैं। रोड शो वगैरह जो है आप शोज़ कर सकते हैं ताकि लोग अट्रैक्ट हो सकें। फिर ट्रेनिंग है, उनको वही ट्रेनिंग देनी है कि कैसे वो क्या काम कर सकते हैं, सेलिंग कैसे कर सकते हैं, एक तरीके से उनको एक्सपर्ट बनाया जाता है उनके काम में। Then meeting and conferences, seminars, उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करनी होती है, उन्हें मोटिवेट करना होता है, स्पीचेस वगैरह दी जाती हैं। अलाउंसेस में आपने देख लिए फोर टाइप के अलाउंसेस होते हैं, एंड सेल्स कॉन्टेस्ट में एक तरीके का कंपटीशन रखा जाता है सेलिंग के लिए। इस तरीके से बिजनेस और डीलर प्रमोशनल मेथड आज कंप्लीट हो चुका है। एंड बाकी जो आगे का टॉपिक है इम्पोर्टेंस, वो कल कर लेंगे और ये चैप्टर जो है कंप्लीट हो जाएगा।